जैसा आपको पहले बताया कि बृहस्पति की दृष्टि अत्यंत शुभ और पवित्र होती है, तो अब ये जानते हैं कि जब बृहस्पति की दृष्टि अलग-अलग ग्रहों पर पड़ती है तो इसका असर क्या होता है। अगर सूर्य के ऊपर बृहस्पति की दृष्टि पड़े तो व्यक्ति को जीवन में बहुत सारा मान सम्मान मिलता है, राज्य से, सरकार से सहायता मिलती है और सरकार से जीवन में कृपा प्राप्त होती है। अगर चंद्रमा पर बृहस्पति की दृष्टि हो तो ये सबसे अच्छी स्थिति है, व्यक्ति को मानसिक स्थिरता मिलती है और व्यक्ति के ऊपर ईश्वर की कृपा बनी रहती है, व्यक्ति मानसिक रूप से मजबूत रहता है। अगर मंगल पर दृष्टि हो तो व्यक्ति अत्यंत पराक्रमी हो जाता है, अत्यंत साहसी हो जाता है। लेकिन अगर बृहस्पति मंगल को देखे और मंगल बृहस्पति को देखे, परस्पर एक दूसरे को देखें, तो ये वैवाहिक उन्माद पैदा करता है। केवल गुरु की दृष्टि मंगल पर हो, मंगल की दृष्टि गुरु पर ना हो तो ये ज्यादा शुभ है। बृहस्पति की दृष्टि अगर बुध पर हो तो व्यक्ति काफी बुद्धिमान और काफी ज्ञानी होता है। बुध का मतलब होता है बुद्धि और बृहस्पति का मतलब होता है ज्ञान। तो बुध बृहस्पति का संबंध व्यक्ति को बुद्धिमान और ज्ञानी बना देता है। ऐसे लोग शिक्षा और सलाहकारिता के क्षेत्र में खूब सफल होते हैं। दूसरों को समझाना और दूसरों को सही सलाह देना ये इनके लिए बहुत बेहतर होता है। अब ये जानते हैं कि बृहस्पति की दृष्टि का बाकी ग्रहों पर क्या असर होता है। देखिए, अगर बृहस्पति की दृष्टि शुक्र के ऊपर हो तो व्यक्ति वैभवशाली होता है, साथ ही साथ व्यक्ति का चरित्र मजबूत होता है और ऐसा देखा गया है कि ऐसे लोगों का वैवाहिक जीवन अच्छा रहता है।
अगर बृहस्पति की दृष्टि शनि के ऊपर हो तो व्यक्ति को आध्यात्मिक उपलब्धि मिलती है। ऐसे लोग अध्यात्म के रास्ते में प्रगति करते हैं और ऐसे लोग कानून के क्षेत्र में या न्याय के क्षेत्र में जीवन में विशेष उन्नति प्राप्त करते हैं। बृहस्पति की दृष्टि अगर राहु और केतु पर हो तो इन ग्रहों के दुष्प्रभाव नष्ट हो जाते हैं। राहु के अंदर या केतु के अंदर जो नकारात्मकता है, जो निगेटिविटी है, वो काफी हद तक दूर हो जाती है और ये ग्रह जीवन में अच्छा फल प्रदान करना शुरू कर देते हैं। देखिए, बृहस्पति के पास कुल मिलाकर तीन दृष्टियां हो गईं, सप्तम दृष्टि, पंचम दृष्टि और नवम दृष्टि। एक राज की बात आपको बता दें कि बृहस्पति की दृष्टि, नवम दृष्टि जिस भाव पर और जिस ग्रह पर पड़ती है, वो भाव और वो ग्रह आपके जीवन में आपके भाग्य को बढ़ाता है। जैसे बृहस्पति की नवम दृष्टि अगर छठवें भाव पर पड़ गई तो अस्पताल, रोग, मुकदमा, कर्जा, इनसे संबंधित मामलों में आपको लाभ होगा और यहां से आपका भाग्य बढ़ेगा। इसलिए बृहस्पति की नवम दृष्टि का विचार जरूर करिए। जिस भाव पर पड़ रही है, जिस ग्रह पर पड़ रही है, वही आपके भाग्य को और आपके जीवन को आगे बढ़ाने में आपकी सहायता करेगा।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।